हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों आपके यूटूब चैनल जोब इंडिया में सौगत करता हूँ प्यारे दोस्तों अभी आपने हमारी यूटूब चैनल जोब इंडिया को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तो यूपी एनचम की तरब से एक और भड़ती लेकर आचुका हूँ 2023 की ये दोस्तो दोसरी भड़ती आचुकी है यहाँ पर देख सकते हो कारियाले मोक चिकिस्ता अधिकारी चित्रकूर से भड़ती निकाली गई है जी हाँ दोस्तो यूपी एनचम सीधी भड़ती 2023 दोस्तो यूपी एनचम की तरब से विभीन पदोग पर ये वेकेंसी आचुका है इसका फूल लोडिफिकेशन आचुका है इसके पहले यहाँ पर बता दे तो चिकिस्ता अधिकारी यानि की मेडिकल ओफिसर और एनडम नर्स की वेकेंसी निकाले गई थी जिसकी वीडियो मने बना रखी है चैनल पर वीडियो मिल जाएगी बाकी दोस्तों दोसरी बढ़ती है इसमें 70,000 पलस आपको सैली मिलने वाली है जी हाँ दोस्तों आप लोग जो है 15 अपरेल 2023 जो है इस फार्म को अपलाई कर सकते हो इसमें आप लोगों का स्क्रेनिंग होगा फिर आप लोगों का इंटर्वू होगा और इंटर्वू डेट 25 अपरेल रखे गई है तो दोस्तो इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले important date के बारे में इसके बाद दोस्तो qualification के बारे में job location, salary के बारे में जानकारी देने वाले हैं दो position पर दोस्तो भरती निकाली गई है जिसमें position अनुसार यहाँ पर आपको salary दे जाएगी कैसे farm को भरना है, कहाँ पर farm भरके भेजना है, इन सबी की जानकारी भी देने वाले हैं तो वीडियो को आप लोग skip मत करिएगा, चलिए आपको लेकी चलते हैं notification पर यहाँ पर देखी notification ओपन हो चुका है, अमर उजाला न्यूज पेपर में दोस्तो यह notification पब्लिस किया गया है यहाँ पर देखी सबसे पहले कारियाले मोकिचिकिसा अधिकारी चित्रकूड दिनांग 22 मार्च 2023 पातरांग संक्या है 1773 और बताया गया कि आयुसमान भारत परधान मंत्री जन आरोग योजना के अंतरगर संविदा के रिक्त पदोग पर निमलिकित अनुसार संविदा कर्मियों की आउसकता है तो आयुसमान भारत परधार मंतरी जन आरोग योजना के तहत कार्याले मोकिची की साधिकारी चितरकूर्ट यूपी एनचम के अंडर में दोस्तों भरती निकाली गई है यहाँ आप देखिए आपका number one पोस्ट के बारे में information है सेली के बारे में information है and qualifications के बारे में information दी गई है और कितनी vacancy है इसकी जानकारी दे गई है तो district program coordinator की यहाँ पर vacancy है और district program coordinator में दोस्तों number one EMBBS, जो EMBBS कर रखे हैं BHMS, BAMS, BUMS, BDS पलस 5 years का experience है तो आपको 50,000 रुपे selling मिलने वाली है किलियर है और जो यहाँ पर 5 years का experience है और जो यह qualifications कर रखे हैं उन्हें ही दोस्ती selling मिलने वाली है No.2, 70,000 रुपे selling यहाँ पर मिलने वाली है किसको EMBBS, BHMS, BAMS, BUMS, BDS विफ, फुल टाइम, रेगुलर इनुवर्सिटी डेगरी ओफ MBA इन हेल्थ केर, मास्टर ओफ हेल्थ हॉस्पिटल एडिमिनेस्टेसर ओफ मास्टर ओफ पबलिक हेल्थ एंड हैविंग एटलिश्ट फाइफ यह एक्स्पिरियंस तो दोस्तों, अगर आपके पास MBA नहीं कर रखके हो कोई मास्टर डिगरी अगर आपने नहीं ले रखका है हेल्थ केर में या हॉस्पिटल स्लेटेड तो आप लोग क्या कर सकती हो आपको 50,000 रुपे यहाँ पे सेली मिलने वाली है तो यह qualifications का अनुसार यहाँ पे आपको सेली दी जाएगी बकि यह देख लेना कि कम से कम आपको 5 साल का experience आपके पास होना चाहिए और इसमें देखोगे तो एक vacancy है दोस्तों और एक vacancy यूर केटिगरी में रखे गई है नीचे आओगे तो district information system manager की vacancy है और इसमें 240,000 रुपी आपको सेली मिलेगी अगर आपने computer science या math and computing data science में MCA कर रखे और बेटे कर रखे हो तो आप लोग farm का apply कर सकते हो minimum 5 years का experience यहाँ पे मागा गया है एक vacancy यूर केटिगरी में है तो दो vacancy निकाली गई है यूर केटिगरी में और इसके बाद जो है देखोगी तो यहाँ पे आववेदन का प्रारूप दिया गया है सबसे पहले आववेदन का प्रारूप है इसकी cutting निकाल लेना और इसको अच्छे से fill कर लेना यहाँ पे विग्यापन संख्या देना है आपका नाम देना है फोटो यहाँ पे चस्पा करना है इसके बाद नाम के साथ साथ यहाँ पे देखोगे तो पीताया पती का नाम दे देना है इसमें male of female दोनों apply करेंगे बाकि qualification की details यहाँ पे mention करनी 2023 रखी गई है साच्छाथकार किती हattend हुआ समय 25 अप्रेल 2023 रखी गई है और इंटर्वू का अस्थान कार्याले मोखिची की सादीकारी चितरकोट में रखी गई है अब यहाँपे देखे कुछ सर्त है अब क्या क्या सर्त है पड़लो No.5 दिनांग 1 जून 2023 को अधिक्तम 45 वस आयो तक के स्वास्त अभेर्थी चैन हितु अर्य होंगे इस क्रेनिंग को उप्रांत पात्र पाएगे अभेर्थी ही साचातकार में पर्दिभाग कर सकती है नंबर 7 अभेर्थीयों को केवल इंटर्वू कित्तिती को उपस्तित होना अनिवार है सम्विदा पर नियोक्ति एक निर्धारित अभद के लिए की जाएगी आवसकता योँकारियों के अधार पर अभदी का विस्तार किया जा सकता है यह सम्विधा तैनाती पोड़त आस्थाई है सम्विधा कर्मी चिकिसक अपने जो भी हापी पर्मानेंट है या अस्थाई करण का दावा नहीं कर सकेंगे और नहीं इन्हें निर्धारित मान दे के अत्रिद कोई अन्य सुविधा नहीं दी जाएगी यह साबसा बोला गया है लाश नमबर टेन देखिए आवेदन पत्र मुकि चिकिसा अधिकारी कारियाले में स्पीट पोस्ट योग पंजिकरित डाक के माध्यम से ही सविकार किया जाएगा तथा अंतिम्तित के पस्चाथ प्राप्त कोई भी आवेदन पत्र ना तो विचारणी होगा और ना ही उस ह देखिए तो कोई दावा परस्तुत किया जाएगा www.upgovernment.nic.in.up id नमबर इसका है date mention है 29 March 2023 मुकि चिकिसा अधिकारी चित्रकूर्ट से भरती निकाली गई है तो दोस्तो यह application form है इसको अच्छे से fill करके जो भी documents उसको attach करके कारियाले मुकि चिकिसा अधिकारी के कारियाले में speed post या पंजेकरी डाक के माध्यम से 15 अपरेल से पहले form भरके भेद दो इसके बाद दोस्तो इस screening होगी 22 अपरेल को फिर आपको mail किया जाएगा SMS and worship किया जाएगा और फिर आपका दोस्तों entry होगा 25 अपरेल को कारियाल है मुकि चिकिसा अधिकारी चेत्रकूर्ट है तो इसमें आप लोग देखोंगे तो एक ही विकेंसी है और इसमें BTMCA वालों को मौगा मिलेगा और BTMCA वाली यहां पर फार्म को अप्लाइ करेंगे तो कारियाल है मुकि चिकी साधिकारी चित्रकूर्ट से भरती आ चुकी है और इस भरती के बारे में हमनें आपको जानका दे इसमें आप बारत परद्ः मंतरी जन आतरुम है इसके पहले दोस्तों कारियाल है मुकि चिकी साधिकारी से यहां पर एंड़े पेर विकेंसी निकाले गई है और यह दोस्तों 4 प्यक्रटों पर विकेंसी निकाले गई है इसकी वीडियो माने बना रखी इस चैनल पर वीड बाद बाद